सो हेलो सर, कैसे हो आप सब लोग। सो आज हम बात करेंगे मार्च, जनवरी एंड जो है फेब, इन तीनों महीनों में कौन कौन सी बाइक आपको देखने को मिलेगी इंडियन मार्केट में। आपको जो होने के बारे में बताऊंगा आज की वीडियो में। सो आपको बता दूंगा इनमें जो है कोई भी रिपीटेड बाइक नहीं है, जिनके बारे में हमने पहले बात की उनके बारे में बात नहीं करेंगे। आपको जो है कुछ नई बाइक्स के बारे में बताऊंगा। सो यहाँ पे आपको बता दूंगा सबसे पहली जो बाइक हमारे पास आती है वो आती है jawa 42। ये जो बाइक है नेक्स्ट मंथ लॉन्च हो रही है फरवरी में। इसमें जो है कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे अभी आपको इस बाइक में अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे, जो कि पहले स्पोक व्हील्स देखने को मिलते थे। सो मतलब यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर्स देखने को मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे इस बाइक में आपको इंजन वगैरह एंड एग्जॉस्ट वगैरह वो जो आपको ब्लैक कलर में देखने को मिलेंगे, जो पहले आपको सिल्वर और जो है क्रोम के कॉम्बिनेशन देखने को मिलते थे, अभी जो आपको ब्लैक कलर में देखने को मिलेंगे। उसके अलावा जो आपको विंडशील्ड देखने को मिल जाएगी फ्रंट में, एंड यहाँ पे आपको ग्रैब रेल्स भी जो है डिफरेंट देखने को मिलेगी। सो कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस जो है jawa 42 में किए जाएंगे। Because अभी जो है सी बी थ्री फिफ्टी और मीटियोर के बाद में जो है jawa 42 की सेल्स काफ़ी हद तक गिर चुकी है। ऐसे में जो है सेल्स को दोबारा से अप करने के लिए कुछ चेंजेस किए जा रहे हैं, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि अभी भी जो है इसमें कुछ खास चेंजेस किए जाएंगे, मतलब कुछ जो है लोग इसके लिए ज़्यादा वेट करेंगे। सो बाकी आप बताना कि आप जो इसके लिए वेट कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो। मेरे को तो नहीं लगता कि लोग जो इसके लिए वेट कर रहे होंगे। बाकी इस आपको बता दूँ इसकी जो प्राइस है लगभग 2 से 3 हज़ार बढ़ने वाली है। सो आपको बता दूँ अभी सेकंड बाइक के बारे में। सेकंड बाइक जो हमारे पास आती है वो आती है रॉयल एनफील्ड की classic 350 next generation, new generation, जिसमें कि काफ़ी सारे चेंजेस किए जाएंगे। सो आपको बता दूंगा इस अभी जो है शोरूम्स में आप जाके देखो क्लासिक 350 जो ओल्ड वाला मॉडल है वो जो आपको हैंड टू हैंड मिल जाएगा, जो कि पहले लगभग 1 मंथ तक की जो है वेटिंग चलती थी जिसमें। सो अभी जो है उसका जो स्टॉक है वो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है कंपनी से, एंड जो है भर भर के जो है उसकी सेल्स भी जा रही है। सो ऐसे में आप यदि चाहते हो क्लासिक 350 की वन डे में डिलीवरी, तो आप जाके अभी कॉन्टैक्ट करो, आपको जो है हाथों हाथ डिलीवरी मिल जाएगी। क्योंकि स्टॉक जो है ख़त्म किया जा रहा है क्लासिक 350 ओल्ड मॉडल का, एंड जो है न्यू जनरेशन जल्दी आने वाली है। न्यू जनरेशन जो है आपको लगभग 27 से 28 तारीख के बीच में जो उसका शायद शोरूम्स में देखने को मिल जाएगी। उस वीडियो जो है आपको सबसे पहले अपने चैनल पर देखने को मिल जाएगी। जैसे ही बाइक आती है आपको जो है वीडियो मिल जाएगी। आपको बता दूंगा जिसमें जो है चेंजेस होंगे काफ़ी सारे, जैसे कि फ्रंट में आपको वही सेम आपको हेडलाइट जिसमें कि डीआरएल मिलता है जो आपको मीटियोर में मिलती है। यहाँ पे आपको LED DRL and LED indicators and जो लुक्स है वो ऑलमोस्ट आपको सेम देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे जो ब्रेकिंग सिस्टम है, जो डिस्क का जो साइज है वो जो है काफ़ी हद तक इंक्रीज कर दिया जाएगा रियर एंड जो है फ्रंट में। उसके अलावा जो है बाइक में आपको पावर जो है पहले से बेटर मिलेगी, जो वाइब्रेशन है वो जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। मतलब जैसे आपको जो वाइब्रेशन आती थी पहले वो भी जो शायद अभी आपको ना देखने को मिले न्यू जनरेशन में। एंड जो है अभी आपको इसमें मीटर कंसोल में डिजिटल डिस्प्ले भी देखने को मिलेगी, जिसमें आपको फ्यूल लेवल भी शो करेगा एंड जो है आपको और भी काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन शो कर सकता है। आपको बता दूं इसके जो स्विचेज वगैरह हैं वो भी जो है चेंज किए जाएंगे, जैसे आपको मीटियोर में मिलते हैं। एंड यहाँ पे आपको इस बाइक की माइलेज जो है पहले से और बेटर मिलेगी। सो कहने का मतलब बाइक में जो है काफ़ी सारे चेंजेस किए जाएंगे जिससे कि अपनी मार्केट बना पाए। सो बाकी अभी जो है बात करूँ इसकी प्राइसिंग के बारे में, प्राइस जो है लगभग 10 से 15 हज़ार ईजिली बढ़ने वाली है। आप जो है इसके लिए वेट कर सकते हो, इसको बुक करा सकते हो। अभी जो, जो इसकी बुकिंग जो है कुछ शोरूम्स में ओपन है, सो आप जो इसको बुक भी करा सकते हो। अभी बात करते हैं इस थर्ड बाइक के बारे में।
थर्ड बाइक जो आती है वो आती है KTM की RC 200 है जो है 390। दोनों ही बाइक्स को जो है लॉन्च किया जाएगा न्यू शेप में, न्यू जनरेशन के साथ में। लेकिन जो न्यू जनरेशन है वो लग रही है कि 10 साल पुरानी जनरेशन है, मतलब जो है देखने में मतलब बिल्कुल बकवास लग रही है, कोई लुक्स नहीं है बाइक का। शायद ही 100 में से 10 बंदों को पसंद आया होगा, मेरे को तो जो है पसंद आया नहीं new generation RC 200 का लुक या फिर जो है 390। 390 में जो आपको वही सेम एलईडी हेडलाइट मिलेगी जो आपको ड्यूक 390 में मिलती है, लेकिन आपको KTM RC में हेलोजन की हेडलाइट मिलेगी जो कि बिल्कुल ही आउटडेटेड या फिर बिल्कुल ही जो है कुछ खास वो नहीं लग रही है। सो ऐसे में जो है RC 200 के लिए बहुत कम लोग वेट कर रहे हैं बिकॉज कुछ भी लुक्स उसमें नहीं दिए हैं। सो यहाँ पे जो RC 200 इसको जो है लॉन्च किया जाएगा मार्च में, मार्च में जो है इसके दोनों मॉडल्स आ सकते हैं RC 200 and जो है 390, दोनों मॉडल्स को जो है मार्च में लॉन्च कर दिया जाएगा। एंड इसकी जो प्राइस है वो जो है लगभग 15 से बीस हज़ार ईजिली बढ़ने वाली है बिकॉज जो पूरी फेयरिंग है, जो इसके अलॉय व्हील्स है एंड जो इसका डिस्क साइज है, उन सब में जो आपको चेंज देखने को मिलेगा। फेयरिंग टोटली चेंज कर दी गई है, डिस्क का साइज बढ़ा दिया गया है एंड जो है अभी इसके जो अलॉय व्हील्स है वो जो है थोड़े से अलग डिफरेंट लुक के आपको देखने को मिलेंगे। सो कहने का मतलब है काफ़ी सारे चेंजेस किए जाएंगे। जिसका मीटर कंसोल है वो जो आपको फुली TFT डिस्प्ले के साथ में देखने को मिलेगा, जिसका कि शायद एक जो कि शायद एक बेस्ट फीचर हो सकता है सेगमेंट में। बाकी गाइज आप बताना आप इसके लिए वेट कर रहे हो नहीं कर रहे, बिकॉज मैं तो इसके लिए वेट नहीं कर रहा हूँ बिकॉज इसमें जो है कुछ खास चेंजेस नहीं हुए और जो लुक्स दिया है वो जो है बिल्कुल ही फ्लोपी लुक दिया गया है। बाकी आप बताना कि आपको जो है न्यू लुक कैसा लगा RC 200 का और जो है 390 का। आपको बता दूंगा इस यहाँ पे RC 390 की जो प्राइस है वो लगभग 30,000 तक बढ़ सकती है, जैसा कि रूमर्स से पता चल रहा है, जो कि इसकी न्यू जनरेशन में जो प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। बाकी देखते हैं क्या कुछ प्राइस होती है। अभी चलते हैं इस फोर्थ बाइक की तरफ। फोर्थ बाइक के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे जो पल्सर सीरीज है, पल्सर 150, पल्सर 125, पल्सर 220 में तो आपने देखा नया मीटर कंसोल आ चुका है एंड यही मीटर कंसोल जो है आपको 125 एंड जो है 150 में भी देखने को मिलेगा, 180 में भी देखने को मिलेगा और NS 200, NS 160, RS 200 इन तीनों बाइक्स में जो है आपको न्यू जनरेशन मतलब जो है एक न्यू लुक्स देखने को मिलेगा, न्यू मीटर कंसोल देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको शायद फुली डिजिटल देखने को मिल सके एंड यहाँ पे आपको सारे फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। सो कहने का मतलब है ज़्यादा कुछ चेंजेस इन बाइक्स में नहीं होगा, आपको जो है कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिलेंगे एंड प्राइस जो है लगभग 3 से 4 हज़ार बढ़ जाएगी इन्हीं चेंजेस के ऊपर। सो आपको बता दूंगा इस आप जो है इन बाइक्स के लिए वेट कर सकते हो। बजाज की तरफ से जो है ये कुछ बाइक्स लॉन्च होने वाली है। आप मान के चलो कि लगभग 1 मंथ के अंदर अंदर जो है ये सारी बाइक्स आपको देखने को मिल जाएगी। एंड जो है अभी कुछ नया स्लॉट भी आया है बजाज शोरूम्स में, जो अपना शोरूम्स है, सो उसमें जो है जाके चेक करूँगा कोई नया मॉडल आया नहीं आया, सो उसके बारे में जो आपको वीडियो दूंगा आज या कल में जो उसकी भी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। बिकॉज यहाँ पे जो है कुछ नए मॉडल्स अभी आते जा रहे हैं डायरेक्ट शोरूम्स में, जिनमें कि आपको कुछ नए अपडेट्स देखने को मिलेंगे। सो यहाँ पे जो है पल्सर सीरीज में आपको अभी अपडेट्स देखने को मिलेंगे 2021 में। अभी गाइस मैं बात करता हूँ लास्ट बाइक के बारे में। लास्ट बाइक जो हमारे पास आती है वो आती है होंडा की CBR 150R। CBR 150R पे जो है मैंने सेपरेटेड वीडियो बना रखी है, आप जाके चेक कर सकते हो। इसमें जो है ज़्यादा कुछ मैं चेंजेस के बारे में नहीं बात करूँगा, मेन जो चेंजेस हुए उनके बारे में बात करूँगा। यहाँ पे ये बाइक जो है आने वाली है मार्च 2021 में इंडियन मार्केट में। सो आप इस बाइक के लिए वेट करो। इसका जो न्यू मॉडल है वो लॉन्च कर दिया गया है इंडोनेशिया में। बुकिंग्स जो है काफ़ी अच्छी आई, रिस्पॉन्स जो है काफ़ी अच्छा है। सो उसके हिसाब से जो है इंडियन मार्केट में और बेटर रिस्पॉन्स मिल सकता है होंडा को। सो यहाँ पे यही सोच के जो है होंडा इसको लॉन्च करेगा इंडियन मार्केट में। सो ऐसे में जो है यदि आप इसके लिए वेट कर सकते हो तो वेट करो, because ये जो है काफ़ी अच्छा पैकेज हो सकता है आपके लिए। आप जो है आर फाइव लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो, because are five से बेटर मैं इसको अभी भी नहीं बोलूँगा। आर फाइव जो है वो यार आर फाइव ही है। सो यहाँ पे आपको बता दूँ इसमें क्या कुछ चेंजेस हुए हैं इसके नए मॉडल में। इसमें जो आपको न्यू फ्रंट का लुक 250 आर आर जैसा पूरा लुक देखने को मिलेगा। इसमें जो है अभी आपको यूएसडी सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा जो है न्यू मीटर कंसोल जिसमें कि आपको कलरफुल लाइटिंग देखने को मिलेगी रेड एंड जो है व्हाइट कलर में। उसके अलावा जो है आपको इस बाइक में इमरजेंसी ब्रेक अलर्ट भी जो है देखने को मिलेगा। यदि सामने से कुछ आ रहा है तो आपको जो है ऑटोमेटिकली बाइक सिग्नल देगी कि फ्रंट में जो है कुछ आ रहा है या फिर जो है साइड से। तो ऐसे में जो इसमें सेंसर्स यूज किए गए हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं आपकी एक सेफ राइड में। सो आपको बता दूंगा इस यहाँ पे इस बाइक में अभी आपको स्लीपर क्लच भी देखने को मिलेगी जो कि पहले नहीं मिलती थी, असिस्ट स्लीपर क्लच। क्या होता है मैं आपको बता दूँ, जो असिस्ट जो स्लीपर क्लच होती है वो होती है जैसे यदि आपको गियर अप करना है डाउन करना है और आपको नहीं पता, यदि आप नए नए राइडर हो और आपको नहीं पता कब अप करना है कब डाउन करना है और आप जो है ऐसे ही यूज़ कर रहे हो, सो ऐसे में जो है ये ऑटोमेटिकली शो करेगा आपको, डिस्प्ले में शो करेगा, जो इसका मीटर कंसोल उसमें शो करेगा कि अभी जो है आप गियर अप करो, अभी जो है डाउन करो, जो कि आपको गाड़ियों वगैरह में देखने को मिलता है फीचर। सो वो जो है अभी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पे होंडा C B R one fifty R आप इसके लिए वेट कर सकते हो, काफ़ी अच्छा जो एक पैकेज होने वाला होंडा की तरफ से एंड जो है काफ़ी जल्दी आपको देखने को मिल जाएगी इंडियन मार्केट में। इस बाइक में जो आपको फुली एलईडी लाइटिंग सिस्टम देखने को मिलता है, पावरफुल इंजन मिलता है जो कि लगभग 18 से 19 बीएचपी के अराउंड जो है पावर दे सकता है आपको इंडियन मार्केट में। बाकी देखते हैं कब आती है कब नहीं आती। प्राइस जो है लगभग 1.50 लैक्स तक जाएगा एंड जो है मार्च तक ये जो है आ सकती है इंडियन मार्केट में। सो बाकी इसी कुछ आज की वीडियो में कुछ बाइक्स थी जिनके बारे में मैंने आपको आज बताया। बाकी कोई भी डाउट्स हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, नीचे जो उसका लिंक दे दिया है। बाकी मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।